जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 2.2 का क्वेश्चन नंबर वन। इसमें हमें बोला गया है कि बहुपदी के शून्य बताइए तथा उनके सहगुणों के साथ संबंध को भी बताइए। तो पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले हमें इसमें क्या करना है, हमें इस बहुपदी के करने हैं गुणनखंड। तो गुणनखंड कैसे करते हैं, पहले गुणनखंड करना सीखते हैं। बीच वाले नंबर को हमें ऐसे दो हिस्सों में बांटना है कि गुणा करने पर आठ आए और प्लस या माइनस करने पर टू आए, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसके गुणनखंड करते हैं, आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर की गुणा, यानी कि आगे वाला नंबर हमारा क्या है, वन, इसके साथ कुछ नहीं है, that means one है, और पीछे वाला नंबर है एट। तो यहाँ पर हो गया आपका एक गुणा आठ, कितना आया, आठ। अब आठ का लेंगे एलसीएम, ओके, कैसे लेंगे, दो चौक आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो, ये आठ का एलसीएम हो गया। अब हम अवयव पे ध्यान देते हैं, दो दो दो, ठीक है। एलसीएम लेने के बाद हमें देखना है कि बीच वाले नंबर के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर आठ आए और प्लस या माइनस करने पर टू आए। तो अवयव की तरफ जाते हैं, देखो दो दूनी चार, चार और दो की बात कर लेते हैं हम, ठीक है। तो चार और दो, चार गुणा दो कितना हो गया, आठ, ठीक है। और यदि चार में से हम दो को करते हैं माइनस तो हमें क्या मिलता है, टू। क्या मिलता है, टू। लेकिन यहाँ पे इसके आपको निशानों का भी ध्यान देखना है। देखो यहाँ पर हमारे पास माइनस टू है, ठीक है, तो इन दोनों को सॉल्व करने पे हमें माइनस टू मिलना चाहिए, है ना। इसलिए हमारा क्या होगा, बड़ा नंबर माइनस का होगा और छोटा नंबर प्लस का होगा, ओके। तो अब यहाँ पर देखो माइनस चार में से प्लस टू गया तो हमें मिला माइनस टू, जो कि हमें यहाँ पर चाहिए, ठीक है। तो हमारे दो टुकड़े हुए, क्या क्या टुकड़े हुए, माइनस चार प्लस टू, ठीक है। तो यदि हम इनको गुणा करते हैं तो हमें आठ मिलता है, यदि हमें प्लस माइनस करते हैं तो हमें माइनस टू मिलता है। तो ये हमारे दोनों हो गए गुणनखंड, ठीक है। अब हम आते हैं सम पर, तो अब हम सम को करेंगे सॉल्व। देखो x square minus four x plus two x minus eight, ठीक है। यहाँ से हम लेंगे कॉमन, क्या लेंगे, एक्स, तो अंदर आएगा एक्स माइनस फोर, जो यहाँ है ब्रैकेट में वही हमारा दूसरे ब्रैकेट में भी आना चाहिए, ओके। अच्छा, अब इन दोनों में से क्या कॉमन ले सकते हैं हम, प्लस टू, ओके, कॉमन ले लिया। अब देखो x plus two और एक्स माइनस फोर, ठीक है। ये हमारे आ गए जो इसके गुणनखंड थे वो, ठीक है। अब हम दोनों के बराबर में रख देंगे शून्य, एक्स प्लस टू बराबर ज़ीरो और एक्स माइनस फोर बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक्स बराबर कितना हो गया, माइनस टू, because ये प्लस टू उधर गया तो माइनस टू, और यहाँ पर एक्स बराबर हो गया हमारा फोर, ये माइनस फोर इस तरफ आया तो उल्टा निशान हो जाता है, ठीक है। तो हमारे x बराबर आया माइनस टू और x बराबर फोर, ठीक है। अब हमें निकालना है शून्यों का योग और शून्यों का गुणाकार। तो कैसे निकालेंगे देखो, यहाँ पर कर देती हूँ, शून्यों का योग, योग शून्य क्या है हमारे, माइनस टू और फोर, तो दोनों को जोड़ देंगे, यानी कि माइनस टू प्लस फोर, तो चार में से दो गया तो क्या आया आंसर, दो, यानी कि शून्यों का योग हमारा कितना आया, दो, ठीक है। अब हमें करना है शून्यों का गुणाकार, शून्यों का गुणाकार, वेरी सिंपल, दोनों को हम कर देंगे गुणा, दोनों शून्यों को, माइनस टू गुणा फोर, तो चार दूनी आठ, लेकिन माइनस आठ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा four S square minus four S plus one. सबसे पहले हमें करने हैं इसके गुणनखंड। गुणनखंड करने के लिए क्या करते हैं, ध्यान देंगे आप लोग, आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर को पहले करेंगे गुणा, फिर उसका लेंगे एलसीएम। तो चलो कर लेते हैं। आगे वाला नंबर है हमारा फोर, पीछे वाला नंबर है वन, ठीक है। तो यहाँ पे करती हूँ फोर गुणा एक कितना हुआ, चार, ठीक है। अब चार का लेंगे एलसीएम, दो दूनी चार, दो एकम दो, ठीक है। ये हो गए हमारे एलसीएम। अब हमें क्या करना है, बीच वाले नंबर को दो ऐसे टुकड़ों में तोड़ना है कि गुणा करने पर चार आए और प्लस या माइनस करने पर भी चार आए, ठीक है। तो देख लेते हैं गुणनखंड मतलब अवयव दो और दो, ठीक है। चार का एलसीएम लिया था तो अवयव आए थे दो और दो, तो पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं दो और दो को लिख लेते हैं, दो और दो लिख लेते हैं, ठीक है। अब दोनों को हम गुणा करते हैं तो हमारा आता है चार, ठीक है। और दोनों को यदि हम प्लस करते हैं minus two plus minus two, तो हमारा कितना आएगा यहाँ पर माइनस फोर। आपको ऐसा करते हुए निशानों पे बहुत ध्यान देना है, minus two plus minus two होगा माइनस फोर, ठीक है। तो हमारे अवयव यहाँ पे आ चुके हैं। अब हम सम को सॉल्व करते हैं।
Four S square minus two S minus two S plus one. इस टर्म में से हम क्या कॉमन ले सकते हैं? Two S, okay, two S, अंदर क्या बचेगा? टू एस माइनस वन, जो यहाँ आया है वही हमारा अगले ब्रैकेट में भी आना चाहिए, two S minus one, okay. इन दोनों में से हम क्या कॉमन ले सकते हैं? Minus one, okay, two S minus one और टू एस माइनस वन, ठीक है। अब दोनों के बराबर हम रख देंगे शून्य बराबर zero, two S minus one बराबर ज़ीरो, ठीक है। दोनों सेम ही हैं, इस माइनस वन को इधर लेके आएंगे तो प्लस वन, ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, टू एस, एस को यहीं छोड़ेंगे तो दो हो जाएगा भाग। सेम इसी तरह यहाँ भी टू एस बराबर वन और एस बराबर वन बाय टू, दोनों ही जो एस हैं हमारे वो बराबर आए यहाँ पर, ठीक है। अब हमें क्या करना है? शून्यों का योग, यानी कि इन दोनों का जोड़, तो चलो कर लेते हैं। शून्यों का योग यानी कि दोनों को हम करेंगे plus, one by two plus one by two. यहाँ पे छेद एक जैसा है तो एक बार ही ले लेंगे और ऊपर हो जाएगा वन प्लस वन, यानी कि दो बट्टे दो, दो से दो कैंसिल, आंसर आया वन, ठीक है। उसके बाद हमें करना है शून्यों का गुणाकार, शून्यों का गुणा, तो गुणा कैसे करेंगे? एक बटे दो गुणा एक बटे दो, एक एकम एक और दो दूनी चार, ओके, सम फिनिश। तीसरा सम देख लेते हैं, अगले पेज पर चलते हैं, ठीक है। अगेन हमें यहाँ पर पहले इसके करने होंगे गुणनखंड। तो गुणनखंड कैसे करते हैं? आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर की गुणा करेंगे, फिर उसका लेंगे एलसीएम, ओके। तो आगे वाला नंबर क्या है हमारा, देखो यहाँ पे करते हैं, छः गुणा तीन बराबर अट्ठारह, ठीक है। अब इस अट्ठारह का लेंगे एलसीएम, दो निम अट्ठारह, तीन तिया नौ और तीन एकम तीन, ओके। तो ये देखो हमारे ये सभी अवयव आ चुके हैं, दो गुणा तीन गुणा तीन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, बीच वाले नंबर के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर अट्ठारह आए, ओके, और प्लस या माइनस करने पर सेवन आए, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अवयव पर। हमारे अवयव हैं दो गुणा तीन गुणा तीन, तो देखो यहाँ पर तीन तिया नौ और दो, तीन तिया नौ। अब ध्यान देंगे आप इस बात पर, नौ और दो, यदि हम इन दोनों को गुणा करते हैं तो हमें मिलता है अट्ठारह, ठीक है। और यदि हम इन नौ में से दो को घटाते हैं तो हमें मिलता है सेवन, ओके। तो हमारे अवयव हो गए, गुणनखंड हो गए नौ और दो। अब इसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है। कैसे लिखेंगे देखो, छः x square minus nine x plus two x minus three. अब इन दोनों में से यहाँ पहले कॉमन लेंगे, फिर इन दोनों में से कॉमन लेंगे, ठीक है। तो इन दोनों में से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, three x two x minus three, okay. जो यहाँ पे आया ब्रैकेट में वही अगला ब्रैकेट भी होना चाहिए, तो यहाँ हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री। इस टर्म में से हम क्या कॉमन लेंगे, कुछ नहीं, यानी कि प्लस वन, ओके। आगे three x plus one two x minus three, okay. अब हम दोनों के बराबर रख देंगे शून्य, तो ये हो गया आपका थ्री एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो और यहाँ पर आ गया टू एक्स माइनस थ्री बराबर ज़ीरो, ओके। अब थ्री एक्स को यहीं छोड़ेंगे, ये प्लस वन है उस तरफ जाएगा तो माइनस वन, ठीक है। और ये तीन एक्स यहाँ गुणा हो रहा है तो तीन वहाँ पे जाएगा तो ये भाग हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर टू एक्स बराबर थ्री, देखो ये वाला थ्री उस तरफ गया तो प्लस थ्री हो गया, और यहाँ पर ये दोनों गुणा हो रहे हैं तो अब ये इस तरफ जाएगा तो भाग हो जाएगा, ठीक है। अब हम करेंगे शून्यों का योग, यानी कि ये हमारे शून्य आ चुके हैं। अब एक बारी करना है शून्यों का योग और एक बारी करना है गुणाकार। क्या करेंगे, गुणाकार। तो पहले हम योग कर लेते हैं, योग का मतलब प्लस, ठीक है। माइनस एक बटे तीन प्लस तीन बटे दो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर करेंगे हम तिरछी गुणा, दो एक कम दो, दो एक कम दो और तीन तिया नौ, यानी कि प्लस नाइन अपॉन, अब छः दो की गुणा तीन दूनी छः, ठीक है। नौ में से दो गया तो यहाँ पर आया सात, ये हो गया सात बटे छः, ये हो गया आपका योग। अब करते हैं गुणाकार, तो कैसे होगा गुणा, माइनस एक बटे तीन प्लस सॉरी गुणा, हम्म, गुणा करेंगे, ठीक है।
तीन बटे दो तो गुणा, देखो गुणा है बीच में तो तिरछा कट जाएगा, ठीक है? तो हमारा आंसर आया माइनस एक बटे दो, ठीक है? अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही इजी सम है ये। देखिए इसमें हम क्या करेंगे, फोर you common ले लेंगे, ठीक है? इन दोनों में से हम फोर you को लेंगे कॉमन। फोर you common ले लिया, अंदर क्या बचा, you plus two, okay. अब यहाँ पर फोर you बराबर ज़ीरो और you plus two बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फोर you यहाँ गुणा हो रहा है तो यू को यहीं छोड़ेंगे, ये हो जाएगा ज़ीरो बट्टे फोर, क्योंकि जो गुणा हो रहा था फोर वो इस तरफ आके भाग हो गया, हमारा आंसर आया ज़ीरो, ठीक है। और यहाँ पर यू को यहाँ छोड़ेंगे, ये प्लस टू है उसको उस तरफ ले जाएंगे तो हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। ये हमारे क्या आ गए, शून्य। अब इन दोनों को हम करेंगे गुणा, यू बराबर ज़ीरो, ठीक है। पहले करेंगे प्लस यानी कि योग और फिर करेंगे गुणा, ठीक है। तो पहले हम योग कर लेते हैं, यानी कि zero plus minus two, zero plus minus two, तो आंसर आ गया माइनस टू, ठीक है। अब दोनों को कर लेते हैं गुणा, यानी कि ज़ीरो गुणा माइनस टू, तो माइनस टू को ज़ीरो से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो, ओके। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। अगला क्वेश्चन है टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पर एक ट्रिक का यूज़ करेंगे। ट्रिक क्या है देखो, टी स्क्वायर माइनस रूट में पंद्रह और यहाँ लगा देंगे वर्ग, ओके। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे ये तीन है, अब यदि हम इस पर रूट भी डाल दें और वर्ग भी डाल दें तो आपको पता ही होगा कि रूट से वर्ग कैंसिल हो जाता है, तो हमारा आंसर क्या आया, तीन। जैसे मान लीजिए यहाँ दस है, ठीक है, तो मैं इस पर रूट भी लगाती हूँ और इस पर वर्ग भी लगाती हूँ। अब रूट से वर्ग कैंसिल होता है तो आंसर क्या आया, दस, ठीक है। तो इसलिए हमने यहाँ पर जो ये पंद्रह था इस पर रूट भी लगाया और इस पर वर्ग भी लगा दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये ट्रिक है। आंसर तो यानी रूट से वर्ग को हम कैंसिल कर दें तो हमारा आंसर तो पंद्रह ही आने वाला है ना। यदि हम रूट से वर्ग को कैंसिल कर दें तो हमारा आंसर क्या आएगा, पंद्रह ही आएगा, ठीक है। तो ये हमने एक ट्रिक यूज़ की। अब ये एक फार्मूला बन गया A square minus B square, तो इसको हम कैसे लिखेंगे अब, ए प्लस बी, ओके, और ए माइनस बी, ठीक है। अब ये फार्मूला बन गया। बस अब हमारा सम आधा हो चुका है। अब दोनों के हम निकालेंगे शून्य, टी प्लस रूट पंद्रह बराबर ज़ीरो, टी माइनस रूट पंद्रह बराबर ज़ीरो। ओके, टी को यहीं छोड़ा, ये प्लस रूट पंद्रह है, इस तरफ जाएगा तो माइनस रूट पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर टी, ये माइनस रूट पंद्रह है, उस तरफ जाएगा तो प्लस रूट पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। अब हम निकालेंगे यहाँ पर एक बारी योग, दोनों को जोड़ देना है, तो जोड़ेंगे कैसे हम, देखो माइनस रूट पंद्रह और प्लस रूट पंद्रह, ठीक है। माइनस प्लस क्या हो गया, ज़ीरो, ठीक है, ख़त्म कहानी हो गई इसकी। अब करते हैं गुणा, गुणा कैसे करेंगे, माइनस रूट पंद्रह गुणा रूट पंद्रह। अब शायद आपको पता हो कि जब रूट में एक जैसे नंबर हो, पहले तो माइनस ले लेते हैं because यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस। जब रूट में एक जैसे नंबर हो और वो गुणा हो रहे हों, क्या हो रहे हों, गुणा। जब रूट में एक जैसे नंबर हो और वो गुणा हो रहे हों तो एक नंबर बाहर आता है। ये हो गया हमारा आंसर। एक बार इस ट्रिक को देख लेते हैं। ट्रिक में क्या बताया मैंने आपको, हमने यहाँ पर पंद्रह पे रूट भी लगाया और वर्ग भी लगाया। इसका मतलब ये है कि देखो मैंने यहाँ पे आपको समझाया, तीन पे रूट भी है और वर्ग भी है, तो रूट से वर्ग कैंसिल, तो क्या आया हमारा तीन। ऐसे ही हमने पंद्रह को यदि हम उस पर से रूट और वर्ग हटा भी देते हैं तो क्या मिलता है पंद्रह। ये हमने एक ट्रिक यूज़ की ताकि हमारा सम इजीली सॉल्व हो जाए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है three x square minus x minus four. सबसे पहले इसके करने हैं गुणनखंड। गुणनखंड करने के लिए आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर की गुणा और फिर उसका एलसीएम, ठीक है। तो तीन गुणा चार कितना आया, बारह। बारह का लेंगे एलसीएम, दो छिक बारह, दो तिया छः और तीन एकम तीन, ये आ गए इसके अवयव। अब हमें बीच वाले नंबर यानी कि बीच में कोई नंबर नहीं है, that means यहाँ वन है, ओके। बीच वाले नंबर यानी वन के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर बारह आए, ठीक है, और प्लस या माइनस करने पर वन आए। तो अवयव देखते हैं, देखो दो दो तीन, तो यहाँ पर हमारे अवयव हो रहे हैं दो दूनी चार और तीन। देखो कैसे, यदि हम चार और तीन को गुणा करते हैं तो हमें मिलता है बारह, और यदि हम चार में से तीन को माइनस करते हैं तो हमें मिलता है वन। हमारे गुणनखंड हो गए। तो चलो अब हम इसे यहाँ सॉल्व कर देते हैं। तीन एक्स स्क्वायर, ठीक है, आपको यहाँ पे निशानों का ध्यान रखना है। देखो यहाँ माइनस का है ना, तो यहाँ पे बड़ा नंबर माइनस का होना चाहिए, ठीक है। तो देखो प्लस थ्री एक्स Minus four x minus four, okay? यानी कि माइनस का फोर प्लस का तीन, ठीक है? तो अब हम देखो कॉमन लेंगे, इसमें से कॉमन लेंगे, इसमें से कॉमन लेंगे। तो यहाँ से हम कॉमन लेंगे तीन एक्स, सॉरी, अंदर रहेगा एक्स प्लस वन, जो यहाँ है ब्रैकेट में वही यहाँ आना चाहिए, एक्स प्लस वन। तो यहाँ से हम क्या कॉमन ले लेंगे, माइनस फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या आया, three x minus four x plus one, okay. अब इन दोनों को हम शून्य के बराबर रख देंगे, थ्री एक्स माइनस फोर बराबर ज़ीरो, एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो, ओके। थ्री एक्स को यहीं छोड़ा, माइनस फोर को उधर ले गए, प्लस का हो गया। ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, उस तरफ जाएगा तो भाग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर x बराबर माइनस वन, ये हमारे शून्य आ चुके हैं। अब हम इनका एक बारी प्लस करेंगे और एक बारी करेंगे गुणा, ठीक है। तो चलो पहले प्लस कर लेते हैं, यानी कि योग। तो योग में हम क्या करेंगे, माइनस वन प्लस चार बट्टे तीन, कैसे करेंगे इसको, तिरछी गुणा, तीन एकम तीन, यानी कि माइनस तीन प्लस फोर अपॉन थ्री, चार में से तीन गया एक बट्टे तीन, ओके। अब करेंगे गुणा, गुणा कैसे करेंगे, माइनस वन गुणा चार बट्टे तीन, सीधी गुणा चार एकम चार बट्टे तीन, ओके। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।